नमस्कार मैं शंबू कुमार सिंग और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक आज ही के दिन नेशनल दस्तक 2014 में 20 दिसंबर को नेशनल दस्तक शुरू हुआ था उस हिसाब से आठ साल, आठवे साल में हम लोग परवेश कर गए हैं तो आप सब का सुक्रिया जिन लोगों ने सोसल मीडिया पर भरोसा किया और मैं बहुत थैंक्फूल हूँ कि आप लोगों ने मुझे भी देखा लेकिन सबसे ज़्यादा क्रेडिट जाता है उन लोगों को जिन्होंने निशनल दस्तक को बनाया जिन्होंने निशनल दस्तक की नीव रखी और जिन्होंने निशनल दस्तक को बारे में सोचा उस दौर में जब भहुजन मीडिया के नाम पर दलिद दस्तक हमारे पास था और अच्छी मैगजिन है आज भी चल रही है सान से चल रही है और शुक्रिया सोगदाज जी और शुक्रिया वो तमाम लोग जो निशनल दस्तक के पीछे हैं जो इसके बैकबोन हैं और सबसे ज़्यादा उन दर्सकों का जिन्होंने हम पर भरोसा किया हम लगभग 9 मिलियन सबस्क्राइबर होने वाले हैं यूटूब पर वो बड़ी बात नहीं है अपका भरोसा संख्या नहीं आपका भरोसा और सोचिये मिनम महीने में कम से कम 100 मिलियन मतलब 10 करोड लोग नेसनल दस्तक को देखते हैं और अगर हम YouTube, Facebook और Twitter से मिला दे तो कम से कम 15 करोड के आसपास लोग नेशनल दस्तक पर भरोसा करते हैं और ये एक बड़ी बात है सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए और बहुजन समाज हम लोग की दो-तीन कोशिश है जो मैं बता दू आगे खबर भी मैं बताऊंगा आज संत गाडगे की पुनिती थी है उस पर ही बात करूँगा और RSS ने किस तरह से जाती जनगर्ना के खिलाफ बोला है उस पर ही बात करूँगा और किस तरह से मनुबादी मीडिया सपा और बस्पा को लरा रही है और जो भी नेता इसके बारे में बोल रहे हैं वो बिलकुल गलत है और अखलेश यादब को ध्यान देना चाहिए क्योंकि उनको सपा और बस्पा बस्पा बीजेपी से आप नहीं लर सकते हैं बीजेपी से नफरत करके बीजेपी ने बड़े इतिहासी काम किये हैं तो मनुबादी मीडिया लरा रही है और इजराइल फिलिस्तिन पर ही बात करूँगा लेकिन थोरा सी थोरी सी बात आप से निसनल दस्तक के बारे में करना चाहता हूँ मुझे नहीं पता था कि कभी हम लोग अपने प्लेटफॉर्म पर बात करेंगे तो सबसे पहले तो जो पहले संपादक हैं असोगदास जी जो दलिद दस्तक के भी संपादक हैं उनका बहुत-बहुत सुक्रिया और वो सुरुवाती टीम जो निसनल दस्तक से जूड़ी चाहे वो मीना कुटवाल हो भवेन हो बविता हो कई ऐसे नाम है सोईता यादब अब नहीं रहीं कई ऐसे नाम है जिनका साथ मैं नाम भी न जानता हूँ तो वो तमाम लोग मैं तो बाद में आया हूँ निसनल दस्तक से जूरा हूँ लेकिन मेरी डेस्टिनी में निसनल दस्तक है 20 दिसंबर को निसनल दस्तक का जनम दीन है और मेरा भी जो कागजी जनम दीन है वो बिजदी संबर है वो सब सोशल मीडिया पर जो की पब्लिक है तो मैंने बोल दिया बट ये इत्तिफाक है जब निशनल दस्तक की नीब परी थी फिक्की में तो मैं किसी नीव चैनल में नौकरी कर रहा था और मैं एक सुरोता के तौर पर आया था तो निशनल दस्तक के फाउंडर संपादक असोगदास रहें दली दस्तक वो चला रहे थे होई से प्रेरना लेकल निशनल दस्तक नाम बना लेकिन उन तमाम लोग का शुक्रिया जो निशनल दस्तक के जिन्होंने कंसेप्ट को सोचा सोसल मीडिया को समझा सुरुआती उन्होंने नुकसान उठाया और अपने घर की जमापुंजी लगाई अपने पैसे लगाएं और वो तमाम लोग जो इससे जूरे रहें उन सब का बहुत-बहुत से सुक्रिया जो निशनल दस्तक के संस्थाप को का वहीं से सोसल मीडिया का रास्ता बना बहुजन मीडिया का कंसेप्ट आया और लोग अब जम कर हजारों लाखों लोग जो हैं वो सोसल मीडिया के जरिये भोजन समाज के अंदुलन को आगे बढ़ा रहे हैं तो आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया इस भरोसे के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और इस भाईचारे के लिए इस सने के लिए अपनापन के लिए और इस भरोसे के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने जो दिया है और जब तक मैं इतना कह सकता हूँ कि जब तक हम लोग हैं तमाम परसितियों में ख़बर हम आपको दिखाते रहेंगे अब आपको ले चलते हैं जाती जनगन्ना को लेकर और सुचिये आरेसेस लगातार दलित पिछरे आदिवासियों के कंधे पर बंदू कर रख कर चला रही है आरेसेस के एक नेता ने कहा है कि जाती जनगन्ना से देश तूट जाएगा सुचिये आज भारत की चौथी कौनमी है भारत भारत दुनिया में इतना कहीं सूपर पावर नहीं था आरक्षन लागू है आज देश में स्टेट बैंक हो, LIC हो, रेल बे हो जहां जहां जो तमाम सरकारी कंपनियों की हालत कितनी अच्छी है जहां जहां आरक्षन लागू है और सोचिए किस तरसे RSS के जिनको आप जिनको दलित पिछरा दिवासी RSS जिनको बना रहा है मुखमंतरी जिनको आप जाती से देख रहे हैं वो दरसल संग के लोग है और यह समझना पड़ेगा और जो RSS ने जाती जनगर्ना के खिलाफ है RSS ते जस्वी आदब ने इस टूइट को शेयर किया है तो क्या जाती जनगर्ना देश के खिलाफ है इसे देश तूर जाएगा देश तूटेगा जातिवास से देश तूटेगा मनुवास से देश तूटेगा संपरणाइक्ता से भारत का समिधान सभी को बराबर काधिकार देता है तो RSS बहुजुनों के कंधे परकरसुची आज धनकर सहाब को लेकर मैं जानता हूँ कि इस देश में दलित पिछरे आदिवासी किसानों का मजाक उराया जाता रहा है और ये सच है मैं इसलिए धनकर सहाब के साथ हूँ कोई बनर जी कोई चैटर जी का क्यों नहीं मजाक उराता है कोई तिवारी कोई जा का क्यों नहीं मजाक उराता है ये सबसे बड़ा सवाल है तो बैनर जी ने ममता बनर जी का मजाक क्यों नहीं उराया मिमिक्री तो सब पर हो सकते है इस देश में ये बास सच है कि दलित पिछरे आदिवासी किसानों को टार्गेट किया जाता रहा है लेकिन ये भी बास सच है कि RSS कहीं आपके बरकंदे पर बंदुक रखकर तो नहीं छोड़ रही है और सुचिये सपा और बसपा में किस तरह से लड़ाई कराने की कोशिश हो रही है तमाम मनुवादी मीडिया चैनल से साबधान रही है ये दोनों को लड़ाने की साजिस है बहुजन एक जूरता से लोग घबराए हुए है और जो लोग भी सपा के नेता हो या बसपा के नेता हो या जो भी तमाम ऐसे पत्रकार जो इन दोनों को लड़ाने की कोशिश करें उनसे साफ रही है और सपा को समझना पड़ेगा कि B.S.P. ने बड़ी लकीर खीची है और कुछ सपा के सरकार में गलतियां हुई है चाहे वो रिजर्वेशन में परमोसन का मामला हो चाहे साहुजी महराज के नाम पर जो मेडिकल कॉलेज था उसका नाम बदलना हो चाहे वो तमाम जीलों का नाम बदलना हो जो बहुजन महापुरसों के नाम पर B.S.P. सुप्रीमों मायवती जी ने रखा था और ये बात अखलेश यादब को समझनी पड़ेगी और मैं इस बात को प्राउड के साथ कहता हूँ कि इस देश में बहुजन अंदोलन साहुजी महराज फूले आज के हिसाब से वो भी सी थे उनके अंदोलन को संतगाडगे बाबा सहेब ने मानेवर कांसी राम सहाब ने घर घर तक पहुचाया है और दलित पिछरे आदिवासियों की बढ़ाबर की लडाई है ये चाहे जगदेव परसाद भी लड़ रहे थे रामसरु बर्मा भी लड़ रहे थे सुनेलाल पटेल भी लड़ रहे थे और ब्योस्पी सुप्रीमे मायवत्ती भी लड़ रही है मुलायम सिंहादर भी लड़ रहे थे और मानेवर कांसी राम सहब की वहतिहां से दो युगदान है और आज की सिती में इस देश में समिधान, कंस्ट्यूशन, बहुजन अंदोलन और आरक्षन बचा हुआ है तो इसमें सिर्यूल काष्ट कमुनिटी का सबसे बड़ा युगदान है तो इसको समझना परेगा और समाज को एक जूट रखना परेगा अपने ही लोगों की आलोचना करना, अपने ही लोगों को नीचे दिखाना ये मानविये सुभाव नहीं है, पिछरे समाज का सुभाव है इसलिए जो लोग भी सपा बसपा में दूरी बनाना चाहते हैं, उनसे साब्धान रहिए और हमेशा से दलित पिछरे आदिवासियों को लड़ाया जाता रहा है किसानों को सवाल है कि कोई बैनर्जी धनकर कहीं क्यों मजा पूर आएगा, कोई मंता बैनर्जी का क्यों नहीं मजा पूर आएग तो वो है दूसरी, आरे से बहुजुनों के कंदे पर बंदू को रखके चला रही है जो दलित पिछरे आदिवासि समाज के हक अधिकार के लिए बोलते हैं, उनकी नौकरियां जारी ये लक्ष्मनियादव आपके सामने सबूत है रोईद वेमूला के साथ क्या हुआ तो अब समय आ गया है कि आप लोग को खुल कर बात करनी पड़ेगी अपने समधानी कदिकारों के लिए बोलना पड़ेगा नहीं तो आपके लगने बाले आपको समझना पड़ेगा अपना कौन है, पढ़ाया कौन है सोचिए किस तरह से इस देश में अरजुन सिंग भी सवन समाज से थे, बीपी सिंग भी सवन समाज से थे उन सब में महराना परताप के अंस थे, उनमें सचाई थी, उन्होंने इस देश के बहुजन समाज को बहुत कुछ दिया है, वो भी हमारे लिए आईकून है तो हमारे सिर्फ समाज में जन्म लेना इस बात की गरांटी नहीं है कि आप उस समाज के ही तैसी है आपका आकलन आपके कामों से होगा लेकिन ये भी तैह है कि इस देश के बहुजन समाज के लोगों नहीं बहुजुनों के लिए बहुत कुछ किया है ये भी सच है तो दलित पिछले आदिवासी किसानों को आपस में नहीं लड़ना चाहिए चाहे रादितिक मसला हो चाहे समाजिक मसला हो अगर आप एक जूट आपको जातियों में इसलिए बाटा गया था बाबा साहिब ने जातियों को जमात में बदला है जो हजारों जातियों में SC-STOBC के लोग बटे हुए थे किसान जातियां बटी होई थी उसको बाबा साहिब ने SC-STOBC और संक्यक का दर्जा दिया आप हिंदू हो सकते हैं मुस्लिम क्रिस्चन इसाई सिख हो सकते हैं आपका संवेधानिक अधिकार SCSTOBC के रूप में दर्ज है और इसको लेकर आपको सजग रहना है तो RSS जाती जनगन्ना के खिलाफ है ये सबसे बड़ी खबर है जो आपको कोई TV अखबार नहीं बताएगा ये बहुजन समाज के लिए बड़ी खबर है कि RSS जो है वो जाती जनगन्ना के खिलाफ है ये RSS के बड़े नेता ने बयान दिया है लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ RSS की पॉलिसी है दलित पिछरे आदिवासी परिवार में जन्वे संगियों के जो जन्वे हैं इस समाज में लेकिर उनकी पूरी नेरेंसिंग संग्या धार संगी विचार धारकी अधार के आदार पर हुई है और उनके कंदे परबंदू को रखके लगातार छोडा जाड़ा इसलिए बहुजन समाज को बहुत सचेत होना पड़ेगा और बहुजन समाज को एक टैक्टी सिखना में सारे सवन समाज के लोग बीजेपी को बोट करते हैं बहुजन समाज के लोग को भी एक जूट होकर बहुजन बादी अंबिटकर बादी बहुजन दलो को बोट करना पड़ेगा नहीं तो हमारे नेता संसत पहले जाते हैं अंदुलन बाद में समगते हैं सत्ता गमा देते ह तो बहुजन एक जुर्ता ही बनानी पड़ेगी बहुजन लोग को समझना भी पड़ेगा और मैं एक बहुजन समाज के पत्रकार के तोर पे बहुजन हितों की रक्षा करने के लिए परती बद्ध हूँ कटी बद्ध हूँ और सबसे बड़ी बात है हम संब्यधानिक अधिका परतिस जग और सचेत आपको करते हैं दूसरी बड़ी खबर है सोची किस तरह से इजराइल और फिलिस्तीन को लेकर सबसे बड़ा अपडेट है कि इजराइल अपने सबसे बुरे वक्त में हैं और हुथी ने जो यमन के लड़ाके उन्होंने उसकी कमर तोड़ दी है कभी बीजेपी कभी कॉंगरेस कभी कॉंगरेस कभी बीजेपी इसके चक्कर में मत पढ़िये स्टेडियम में मैच देखने से कुछ नहीं होगा आपको खिलारी 11 में पहुचना पड़ेगा और बहुजन समाज को समझना पड़ेगा जो बहुजन समाज के दल या बहुजन इसने साब कहा है कि हम जाती जन्गरना के खिलाफ है इस सबसे बार आप डेट है आप लोग अपनी पर्तिक्रिया जरूर दीजिए शुक्रिया निसनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निसनल दस्तक को सबस्क्राइब करने के लिए रेट कलर के सबस्क्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें.